और आप देख रहा हो यहाँ पर एक्सल में जो भी नंबर्स लिखे हुए हैं इसमें कॉमा लगा हो अगर आप चाहते हो कि इन कॉमा को रिमूब कर दो वह भी फिक्स फंसन को इस्तिमाल करके तो देखते हैं कि किस तरह से आप इनको रिमूब कर सकते हो तो सबसे पहले आपक लिखने के पाद आपको इस फॉर्मूले को कॉपी पेस्ट कर दो जाहाँ तक आपका डेटा है और आप देख रहे हो कि जितना भी नंबर में प्रॉमा था हुआ रिमूब हो चुका है आज के वीडियो में बस इतना ही थैंक्यू